प्रेंज्ट वियू प्रेंज्ट वेक्ट टू माई चैनल बिन्दू पालाडियाज फ्रेंज्ट कैसे आप सभी आई होप सबच्छे होंगे मस्त होंगे तो फ्रेंज्ट यह मोर्निंग का टाइम और अभी आठ बजे हैं और मैंने सारा मतलब जाड़ू पहुचा वगेरा और सब्सक्राइब का बड़ी कार्पेट था तो यह बहुत मोटा है और मतलब है यह inट तो इसी तरह से इसको हरबार जब भी वोज करना होता है तो मैं इसको नीचे लेके जाती इसे साफ करती हूं वैसे तो सभी अपना अलग अलग तरीका है थिरे मतलब मैं अपने कार्पेट को इसी तरह से वोज करती हूं तो यहां पे सबसे पहले मैंने ले जा कि इसको ड्राई ब्रस से मतलब सूखे ब्रस से इसको साफ कर लिया इसकी डस्ट निकाल दी और इसमें जितने भी बाल वगेरा जो रहता है घर में कच्र रहता तो तूड के चला जाता है तो उसको सूखे से साफ किया उसके बाद मैं इसको क्लीन पानी से वोस्ट कर लूँंगी तो इसी तरीके से फ्रेंट चेक कितने अच्छे से मतलब जल्दी भी हो जाएगा और फिर अच्छे से बीक्लीन हो जाएगा अगर बाथरूं में और उसके बाद फिर उठाके फिर मैंने इधर जेयर रखे थी तो मैं सुचे इस पर डाल देती हूँ इसका पूरा पानी निकल जाएगा और यहीं पर इसको देखिए इस तरह से मैंने पूरे को फिर अच्छे से फिर नीचे से मतलब नीचे रखा था दोया था इसलिए करके म और इसको फिर अच्छे से साफ कर लिया और इसके बाद फिर मैं डाल दूँगी इसको साइड में धूप में ले जाके सूपने के लिए और यह गिला होने के बाद दोर भी हैवी हो गया वट कैसे भी बैनेज करके मैंने इसको दूप में डाल दिया और उसके बाद फिर मेर पर पर लेस जब पर अच्छी चिए और जो परूर नीचे लगी वही थी वो उतार दी, उप्रे, जब हैवी ओ रखे थी और जलदी से कोई भी साड़ी या सूट होता है, और साड़ी सूट का कोई भी घर में कोई समान होता है तो जल्दी से उसको छोड़ने का मन नहीं करता और उसको रिन्यूट करके उसको यूज करने की सोचती हूं तो इसलिए मैंने सुचा चलो साड़ी को भी थुड़ा सा नया लुक दिया जाए और उसके बाद फिर इसको कभी पहनने के काम में आ जाएगी क्योंकि कलर इसका मुझे काफी अच्छा लग रहा था तो इस तरह से देखिए मैंने ये बीच की इसकी लैस अटा दी और दोनों जो उपर नीचे जो लगी थी उनको वापिस से इसी पे टैस कर दिया और जो पले पे पर पल गलर के जो प कभी फिर किसी काम में यूजा जाएगा और ये पैच भी किसी और काम में यूजा जाएंगे और साड़ी भी वैसी मतलब चेंज भी हो गई और अच्छी हो गई तो इस तरह से मैंने ये अपने साड़ी को नया लुक दिया तो सचा चलो आप लोगों के साथ में सेयर कर लो और इसके बाद फेंज देखिए यहां पर मैंने बनाया बच्चों के लिए ब्रेड केक और इसके लिए मैंने ले ली ब्रेड और इस नियुक हो नदे रहा हैं आप ब्रेड के इसके दो च把पनी लिया था और दो चमच मुझी ली थी और इस ठ no-la इसे किनारियों को कट इसको यूज कर लिया तो क्योंकि देखिए भी इस घोल से थोड़ा सा गिला हो जाएगा और यह नर्म हो जाएगा इतना टाइट नहीं रहेगा तो इस तरह से मेरे पास पहले के क्रीम बचे विप क्रीम तो इसको मैं यूज में कर लूँगी और यह मैंने देखिए दिरे-द भी आइनल में इसके ऊपर सारा कोट करके अच्छ इसको कवर करके और यह सिंपल सा बच्चों के लिए केक बना दिया है खाने में तो काफी टेस्टी लगा फ्रेंस बस लेकिन सिंपल सा था क्यूंकि क्रीम इतनी वच्छी होई थि और मैंने बनाई नहीं और इतनी थी उसी और क्रीम औल लडी पहले की बच्ची हुई थी तो इस ली करके बच्चों के लिए केक बन के रड़ी हो गया और यह देखि इस तरह से फाइनल इस को मैंने कवर करके इस तरह यहां पर नीटर दोध नल्याखिंगे जब गर्म हो गाया तो उसे तो 5 संधे लागता वच्पावडरी यहां पर एक कटोरी विब क्रीम ले थी तो इसके साथ में इसको फेट लिया और इसमें मैंने मतलब आदा चोटा चमच वनी लाइसेंस डाल दिया और उसके बाद देखी फेटने के बाद यह मैंने कवर करके फ्रीज में रात भर के लिए रख दिया और सुगह जब हुई तो मैंने इसको निकाला फ्रीज से और फ्रीज से निकालने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहां पर इसको मैंने इस तरह से चमच से निकाल लिया और निकालने के बाद कटोरियों मैंने सर्व किया और थोड़ा से गार्निसिंग के लिए मैंने यहां पर इसके डेकोरेशन के ल चोकलेट शेप मैं इसके उपर से डाल दूंगी और इसी तरह से फिर मेरी आइस्क्रीम हो जाएगी रहाड़ी और बच्चों ने इसको काफी नजय के साथ खाया और टेस्टी भी लगी तो यह एकदम जटपट से और रीजी से बनने वाली मतलों आसान तरीके से बनने वाली आइस्क्रीम मैंने आप लोगों के साथ में सेयर की तो आप लोगों को आज की मेरी दोनों आइस्क्रीम और केक के रहाज से प्योर मेरे साड़ी का मतलों आप लोगों कैसा लगा अगरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब को लाइक से और सब्सक्राइब को लाइक से और झandाओ सकत्थ